हलो माई डियर स्टुडेंट्स बच्चों कैसे हैं आप सब लोग आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज के सेशन में मैं हूँ विवेक राना यॉर केमिस्टी मेंटॉर और आप मुझे देख रहे हैं आकाश बाइजूज नी चैनल पर स्टुडेंट्स 17 जुलाई को हमारा नीट का एक्जाम है और नीट के एक्जाम में अभी सिर्फ 15 डेज बाकी है तो आज के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि क्या स्ट्रेटीजी हो आपकी जब आप लास्ट टाइम अपने स्लेवस को डिटेल में रिवाइस कर रहे हों कितने कॉंसेप्ट को याद करके अपने नीट के एक्जाम में जा रहे हैं जिससे कि हम मैक्सिम से मैक्सिम या सारे कोश्चन को अटेम्ट कर पाएं तो आज केमिस्ट्री की स्टेडिजी के बारे में बात करेंगे स्ट्वेंट चलिए सबका आपका स्वागत है मैं और आप महाँ पे जाके जॉइन करके सारी PDF सारे कंटेंट को डाउनलोड कर सकते हैं तो स्ट्वेंट के साथ साथ जितने भी स्टूडेंट्स में सुन रहे हैं मेरे मैक्सिम बच्चे अभी तक नीट 2022 मोक टेस्ट को रिस्टर कर चुके हैं आपका एक्जाम होगा 3rd और 10th जुलाई को और 4th जुलाई को हम यहाँ पे 3rd जुलाई को आपका जो एक्जाम होगा उसकी एनलिसिस करेंगे 4th को याद रखिएगा डिटेल मेनलिसिस होगी और बताएंगे किस तरह से आपको अपना नीट का एक्जाम देना होता है किस तरह कोश्चन आते हैं और किस तरह के कोश्चन आपके 3rd जुलाई के मौक के अंदर आए हैं तो चलिए अब स्ट्वेंट बात करते हैं हम अपने revision strategy की तो देखिए अब सबसे ज़्यादा importance है NCRT की क्योंकि जब हम NEET के exam की preparation करते हैं तो स्ट्वेंट preparation के दोरान हम बहुत सारी help book को use करते हैं different notes देखने हैं class क बट अब आपका revision NCRT से होना चाहिए और NCRT से भी in detail revision होना चाहिए मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप revision करें physical chemistry, organic chemistry और inorganic chemistry का so one by one बात करते हैं to the point बात करेंगे crisp point मैं आपको बताऊंगा देखें physical chemistry के बारे में बात करें physical chemistry में दोनों तरह के question आते हैं conceptual question भी आते हैं और numerical भी आते हैं so conceptual question के लिए आप जो है जो concept आपने पढ़े है physical chemistry के अंदर उनको एक बार detail में देखिए कि उनकी explanation उनकी proper definition को बिल NCRT के अंदर जितने भी solved, in-text और exercise के question होते हैं student लगातार में देखता आ रहा हूं कि NCRT के अंदर जो exercise के question है वहां से question directly आ जाता है neat exam में with same value ऐसा बहुत सारे chapter से होता है atomic structure से, gaseous state से, thermodynamics, equilibrium, electro chemistry solution so लगातार आपको मैं बताता जा रहा हूं कि वही वाकिए में चाहे आप dropper हैं, चाहे meet के अंदर objective question के पूछा जाता है, बट यहां पे भी आपको subjective question के practice करके जाना है जिससे की आपको यह पता लग जाए किस तरह से formula, कौन सा formula, कौन से concept के अंदर use होता है calculation की आपकी अच्छी practice हो जाएगी last time के अंदर और हो सकता है कि 4 to 5 question अगर वहां से direct आ गए तो हमारी बल्ले-बल्ले है और हम क्योंकि करेवे question हम आसानी से solve कर पाएंगे तो हमें कम time लगेगा question को solve करने में confidence हमारा high रहेगा तो physical chemistry के लिए सारे exercise के question मेरे students जो मुझे सुन रहे हैं मुझे follow करते हैं definitely करके जाएंगे next 15 days के अंदर इसके बाद मैं student बात करते हैं organic chemistry की वही organic chemistry तो conceptual base है organic chemistry में क्या-क्या part important है organic chemistry में name reactions important है reaction mechanism important है reagent को जानना important है कि कौन से reagent होते हैं particular name reaction के अंदर oxidizing agent reducing agent और इनको अगर आपको कम time में revise करना है तब भी आप organic chemistry के अंदर जो end में exercise के questions हैं उनको solve करिए वहाँ पर आपको बड़े शानदार conversions देखने को मिलेंगे distinguish between different compound के जो questions आपते हैं वो देखने को मिलेंगे so convergence से distinguish between से और आपको पता लगेगा उसके अंदर की concept particular condition में कौन सा product मिलता है so आप जो है बहुत ज़्यादा concept को कम time के अंदर उन NCRT questions से revise कर सकते हैं इसके साथ NCRT के अंदर जो reactions के साथ साथ theory लिखी रहती है वहाँ पर जो conditions मेंशन होती है उन conditions को भी अच्छे से देखिए अच्छे से पढ़िए जिससे कि आपको exam के time में वो conditions याद रहें इसके बाद में हम बात करते हैं inorganic chemistry की या देखें inorganic chemistry के लिए factual जादा है तो जितने जादा fact आपको याद रहेंगे उतना अच्छे से आप जो है inorganic chemistry के questions को attempt कर पाएंगे तो NCRT की line to line पढ़िए short notes बनाते जाएए अब अपने आपसे पूछे कि कौन सा जो chapter ऐसा था जिसके अंदर आपको थोड़ा doubt लगता है तो उसके उस particular chapter के revision जादा करिए S block periodic properties, P block coordinate chemistry और बताता हूँ मैं हमारे पास मैं यहाँ पे chemistry everyday life यह particular जो part आता है ना hydrogen यहाँ से जो lines लिखी हुई NCRT वहाँ से question आ जाता है तो उन lines को आपको समझना जरूरी है आपको याद होना जरूरी है और NCRT के बाहर पेपर नहीं आता so ultimately अपनी हमें इतने concept को बार बार पढ़ना जिससे कि हम अपने concept को retain रख पाएं जब हम अपना exam देने जा रहे हैं तो इस तरह किसे आप NCRT को use करिए physical, organic और inorganic के लिए so student अब इसके साथ point यह भी आता है कि हमें previous year questions solve करने है but अब आप 20 year के previous year questions solve करिए 2000 से लेके 2020 तक के questions को आप अच्छे से देखिए और उनमें देखिए कि किस तरह से NCRT से question आ रहा है अगर आप वो सारे question अच्छे solve कर पारें तो आपका confidence boost होगा अब इसके साथ साथ यह जरूर देखिएगा कि आपको कौन से chapter difficult लगे या कौन से topic difficult लगे उनको ध्यान से next 15 days के अंदर पढ़ना है बताता हूँ क्यों क्योंकि अब हमारा exam आता है असान तो जो आपको difficult लगता है ना जो आपको डराता है वहाँ से असान question आएगा तो आप उससे डरिये मत उसको skip मत करिये छोड़िये मत वहाँ से अगर आप normal concept को भी understand करके चले आते हैं तो आप आसानी से question को solve कर लेंगे बहुत सारे बच्चे मुझसे कहते हैं सर क्या हम thermodynamics के हम equilibrium को छोड़ सकते हैं क्या हम coordinate chemistry को छोड़ सकते हैं मैं कहता हूँ कि कोई भी topic कोई भी chapter मत छोड़िये क्योंकि जो आपको difficult लगता है एक बार आप उसको चले superficially भी पढ़ लेंगे NCRT के question भी solve कर लेंगे तो आपको जब question आएगा तो आपको ऐसा लगेगा कि नहीं सर वहाँ से तो आसान question आया था और मैंने उसको attempt कर दिया मेरा सही हो गया मैंने आपकी last time में बात मानी जो आपनी एक list बनाई है difficult topic की और उनको कहीं और से नहीं तो at least NCRT से ही एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए ये tip आपको बहुत काम आएगी आपका 100% syllabus cover हो जाएगा syllabus in depth cover हो जाएगा और आप best marks के साथ best rank भी लेके आएगे best medical college के अंदर जाएगे बच्चो ये बहुत important point है अब आप per day अगर मैं बात करता हूँ तो per day student आप three chapters को revise करिए per day three chapters को revise करिए आपका एक chapter होना चाहिए physical chemistry से एक chapter होना चाहिए हमारे पास में organic chemistry से एक chapter होना चाहिए inorganic chemistry से ऐसा क्यों क्योंकि सर क्या हम एक दिन पूरा physical एक दिन औरगनिक एक दिन औरगनिक ना करें मेरा हिसाब से तीनों chapter को तीनों physical औरगनिक औरगनिक क्योंकि जितने दिन बचे हैं उस दिन three chapters तो per day revision होना चाहिए ऐसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारा जो exam आएगा 45 questions के अंदर हमारे पास जो chemistry questions जो हमें solve करने है उसके अंदर physical औरगनिक औरगनिक होगा तो बहुत quickly हमारा जो brain है वो एक जिए के struck ना रहे कि physical कर रहे हैं तो physically याद आ रही औरगनिक याद नहीं आ रही so next 15 days में at least 5 to 10 mock test on the base of your preparation ठीक है 5 से 10 mock test लगाए आपको लगता है सर जो आप बता रहे है NCRT वो भी अच्छे से पढ़ी हुई है तो मैं कहता हूँ हर दिन 1 mock test लगाए बहुत जरूरी है आपको लगता सर NCRT के साथ साथ mock test लगाने है जाएंगे जो next 15 days के अंदर आप यहाँ पर हमारे साथ में solve करेंगे और इसके साथ साथ बिटा आकाश बाइजू नीट चनल पर मैं आपको important questions की practice लगातार कराए जा रहा हूँ इसलिए करा रहा हूँ कि मैं जानता हूँ कि वहाँ से बहुत सारे questions जो है सारे concept पढ़े हैं क्या हम उनको retain रख पा रहे हैं और retain रखने के लिए multiple revision की requirement है तो यह सारी बाते important हैं जो मैं आपके साथ लगातार करता जा रहा हूँ लगातार आपको guide करता जा रहा हूँ उमीद करा हूँ कि मेरी guidance आपको बहुत अच्छी लग रही होगी आपके काम आ रही होगी इसके साथ साथ आप comment box में मुझे बता भी सकते हैं कि किस particular topic पे आपको guidance की requirement है किस particular topic पे आपको और जादे question की requirement है तो बचे वे जितने भी दिन है उनके अंदर में बहुत अच्छे से use कर सकते हैं शांदार content है जो आपकी preparation में चारचान लगा देगा आपकी preparation को enhance कर देगा बूस्ट कर देगा और यहाँ पे हम आपको provide करते हैं best question, best quizzes, animated video बहुत सारी चीजे हैं जो आप आकाश भाई जो आपको download करके use करेंगे तब आपको पता लगेगा तो student, इनी सारी बातों से आज का session में आपके साथ मैं end करता हूँ उमीद करता हूँ कि आप बहुत अच्छर prepare कर रहे होंगे, अपने अपे विश्वास रखेगा कि जरूर आप इस बार neat crack करने जा रहे हैं और आपको अपना dream college मिलेगा है ना, इस बात की उमीदों के साथ में इन सारी धुआओं के साथ, आशिरवात के साथ में आज का session में end करता हूँ Thank you guys, thank you very much